आज में बनाऊंगी चिकन और दाल और लाई पत्ता बोईल तो कैसे बनाते हूं आप लोग देखिए गा पूरे वीडियो देखिए थोरे ही चिकन है ज्यादा नहीं है तो दाल भी थोरी लिए हूं देखिए दो के साफ कर लिया है तो चले बनाते हैं पानी बोईल हो रहा है तो इसमें एक प्याज है अद्रग लसुन है कुटी हुई और ये थोरी मिर्ची पाउडर है नमक डाल दिया मैंने स्वाधनसार अब दालूंगी दाल को दालूंगी चिकन अब इसे अच्छे से उबालाने देती हूं साथ-एट मिनित टक तो यह अच्छे से उबाला आ गया था तो मैंने इसमें साग डाल दिया है लाइपत्ता तो और आब इसे ने ढख के अच्छे मिनम अच्छे से और उबलाने देती हूँ साग को डलके इसे पकने देती हूँ पास से छे मिनीटी मैं इसे पकाऊंगी और और आप इसे मैं पास से छे मिनीट तक ढख के पकाऊंगी आगे चे मिनिट बाद बरिया से साग उला इपता भी घल गिया है और बरिया खुशबू आरहा है तो अब यह बन गिया है देखिए इस तरीका से बना के खाने से अपका वेट लोस होगा और यह फेट भी नहीं होगा शरीर में जो अपना वेट गण करना चाहते तो इस तरीक आपका वर्ट जल्दी कम होगा तो देखिए यह बनके रेडी है आप इसे चावल का साथ खा सकते हो और जो मैंने अपना लिया बनाई हूं खाने के लिए वही आप लोग का साथ सेर कर रही हूं तो कैसा लगा यह रेसिपी कॉमेंट्स करके जरूर बताएगा बाइबाइबा